Hi, good morning, my dear students. How are you? I think you also fine. Now I will teach you English word or alphabet. My dear students, this is your English book. और इंग्लिश बुक में फोर और फाइव पेज निकालो और देखो क्या लिखा है। सी और D. C for cat, C for car, C for cow, C for camel. उसके बाद D, D for dog, D for duck, D for deer, D for dolphin. फिर एक बार मैं स्पीडी पढ़ती हूँ, आप ध्यान से देखो। C for cat, C for car, C for cow, C for camel. उसके बाद D, D for dog, D for duck, D for deer, D for dolphin. बच्चों, मैं जिस तरह आपको पढ़ाया आप उसी तरह पढ़िए और याद करने के लिए कोशिश करिए। उसके बाद देखो बच्चों, इस हार्ड कॉपी में एम टू क्यू लेटर लिखी हूँ। आप प्रीवियस क्लास में ए टू एल लेटर सीख चुके हैं। देखो इस हार्ड कॉपी में जिस तरह लिखा है मैं उसी तरह लिखूंगी। देखो ये क्या है, एम, और एम के बाद एन, और एन के बाद ओ, और ओ के बाद पी, और पी के बाद क्यू। फिर एक बार मैं स्पीडी पढ़ती हूँ, आप ध्यान से सुनो। M N O P Q. मैं जिस तरह यहाँ पे लिखी हूँ आप उसी तरह एम के नीचे एम, एन के नीचे एन, ओ के नीचे ओ, पी के नीचे पी और क्यू के नीचे क्यू। इसी तरह आपके इंग्लिश कॉपी में याद करके बार बार लिखिए और प्रैक्टिस करिए। Bye bye, thank you my sweet बच्चों।